हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एड तब्लीकी जमात से जुड़े लोगों की वज़े से देश में 30 फीज़दी कोरोना के मामने बढ़े हैं जब सरकार की तरफ से इन लोगों का अस्पताल में इलाज कराये जा रहा है तो ये सही योग की बजाए स्वास्त कर्मियों से बचसलूकी कर रहे हैं ये तस्वीरे हम आपको दिखाएंगे जो यूपी से हमें मिल रही है कानपूर के अस्पताल में डॉक्टर्स के साथ बचसलूकी की है तब्लीकी जमात के लोगों ने यूपी के कानपूर की जहां तबली की जमाज से जुड़े हुए ये लोग अस्पताल में नमाज पढ़ रहे थे डॉक्टर्स ने जब इनको रोका तो इन्होंने बहस करना शुरू कर दिया डॉक्टर्स की मनाही के बावजूद लोग वाट के अंदर इकटा होकर नमाज पढ़ रहे हैं और बहस कर रहे हैं डॉक्टर्स से ये समझना पढ़ेगा आप किसी भी धर्म से तालुख रखते हो रणबीर हमारे सयोगी हमसे जोड रहे हैं रणबीर बहुत चिंता जनक ये मामला है इसको किसी एक धर्म से नहीं जोडना चाहिए हर धर्म के लोगों को अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए चाहे नमाज पढ़नी हो चाहे मंदिर में पूजा करनी हो चाहे आपको चर्च में जाकर पूजा करनी हो लेकिन हर जगे अगर आप इस तरह एकटा होंगे तो संक्रमन बढ़ता चला जाएगा देखी यही मुझे समझने आ रहा है हम लोग करीब एक महीने से फील में घूम रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं काफी सारे लोग डरे हुए हैं अपने घर का भी जरूत का समान लेने के लिए लोग निकलने से पहले डरते हैं लेकिन पता नहीं इन लोगों के अंदर क्या ऐसा दिमाग में भरा हुआ है कि अपनी जान की इनको चिंता नहीं है दूसरों के जान की चिंता नहीं है और जो इनकी सेवा करने में डॉक्टर् कर रहे है नमाज पढ़ने को किसी की अपने अपनी जगें में रखे अगर नमाज पढ़ा जाए इसके लिए ना डॉक्टर्ज मना कर रहे हैं ना प्रशाशन मना कर रहे हैं लेकिन भीड इखटी करके नमाज पढ़ने पर मना ही है और ये हलेट अस्पताल की तस्वीरें है कानपूर की जहां हलेट अस्पताल से दो दिन पहले प्रिंसिपल ने आरोप लगाया था कि ये लोग बतमीजी कर रहे हैं और अब CCTV फुटेज आई है इसमें दो तारीक की दूसरी तस्वीर जो है वो कल की है कल यानी चार तरीक की चार तरीक को नमाज पढ़ने के लिए ये लोग वाड में इखटा हुए डॉक्टर्स उनको मना कर रहे हैं डॉक्टर्स से बहस कर रहे हैं और इखटा होकर कि नमाज वाड के अंदर पढ़ रहे हैं तो ये CCTV क्यों लोगों को परिशानी में डालने की कोशिश कर रहे हैं और इसके बाद अगर बाकी तस्वीरों को बात करें हॉस्पिटल के बाहर तो जिस तरीके से घरों के अंदर की तस्वीर आ रही हैं जिस तरह है जुमे के दिन जो लोग भीड इखटा करके नमाज पढ़ने जासुका लगाने की बात तो पहले ही की जा चुकी है मुखे मंत्री योगिया इतनात के द्वारा छोटा सा जवाब बिल्कुल होगी जिस तरीके से घाज़याबाद में जिस तरीके से ठूकने की ख़वर आई उसके बाद फायार दरच की गई अब यहां भी वही होगा कारवाई होगी कड़ी से कड़ी कारवाई होगी और अब इन लोगों को ऐसी जगे रखा जाएगा जहां पर ना कोई मह पुलिस करमी महिला स्वास्ड करमी होगी सिर्फ पुरुश होंगे और उसके बाद पिलहाल इनको अस्पetztal में ही रखा जाएगा इसके बंदुबस्त होगे क्योंकि निकलेंगे तो खतरनाख हो जाएगा तो इनको अस्पेटल में रखेंगे और करवाई जरूर होगी झाल झाल